हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं सुचित्रा और स्वागत है आपका मेरे चैनल Suchita Explanation में। तो आज का एपिसोड है एपिसोड नंबर 24। एपिसोड 24 में हम देखते हैं ली युंकी का एक सिपाही आकर मिस जैन से कहता है, मिस जैन आप जल्दी चलिए, प्रिंस बहुत ज़्यादा बीमार हैं और आपको उन, उनको देखना है। मिस जैन लियूयर से कहती है मेरा दवाई का बक्सा तैयार करो, और तुरंत वहाँ पे जाती हैं और फिर ली युंकी से जाकर मिलती हैं। तो ली युंकी बैठा होता है, कहता है कि आप आ गई। तो मिस जैन कहती हैं कि मुझे पता है ये सब तुम ही ने किया है, तुम ये यूँ बहाने बनाकर मुझे ना बुलाया करो। तो ली युंकी कहता है आप तो बहुत समझदार हैं, आप तो मुझे बहुत अच्छे से समझती हैं। फिर वो कहता है कि आप मेरी बात मान जाइए। मिस जैन कहती हैं ये असंभव है। फिर वो कहता है जाइए, राजकुमार तालाब के किनारे खड़े हैं, उनसे जाके मिल लीजिए। जन जन राजकुमार से मिलने जाती है तो राजकुमार बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं। तो जन जन पूछती है आप मुझसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं? तो राजकुमार कहते हैं हाँ, तुम जाओ यहाँ से, तुम यहाँ क्यों आई हो? फिर राजकुमार कहते हैं कि तुमने मेरे जीजा को सेड्यूस किया है जिससे वो मेरी बहन को बुली कर रहे हैं, तुमने ऐसा क्यों किया? तुम जाओ यहाँ से, तुम बहुत बुरी हो, तुमने मेरे जीजा को फंसाया है। इस बात पे जन जन बहुत सारा रोने लगती है और फिर राजकुमार को कस के गले लगा लेती है। गले लगाते ही राजकुमार को अपनी बहन Jiu Ling याद आती है। तो वो कहते हैं कि तुम Jiu Ling हो ना? तो वो कहती है नहीं मैं जन जन हूँ और मैंने आपके जीजा के साथ ऐसा कुछ भी नहीं किया है। जन जन राजकुमार को समझाकर वहाँ से चली जाती है। फिर आगे हम जन जन के दवाई खाने का सीन देखते हैं जहाँ पे सभी लोग आपस में बात कर रहे होते हैं कि ये बहुत बुरी बात है कि ली युंकी ऐसा कर रहे हैं। मिस्टर क्यू आई कहते हैं क्या पता ली युंकी सच में मैम से प्रेम करने लगे हों। लियर जवाब में कहती है यक, कितनी गलत बात है, ये तो बहुत बुरी बात है। तभी एक लोग आकर बताते हैं कि बाहर बवाल हो गया है और मिस मिस्टर जैनर ने ली युंकी के हमला कर दिया है, सभी लोगों को वो बहुत बुरी तरीके से पीट रहे हैं। सब लोग यहाँ से दौड़ते हुए वहाँ देखने जाते हैं। सच कहें तो लड़ाई तो आप लोगों को भी देखना चाहिए, सिर्फ फोटो देख के पता नहीं चलेगा। सच बताएं तो JUN JIU LING का ना मेरा बेस्ट पार्ट यही वाला है, एपिसोड नंबर 24 का बेस्ट पार्ट, जहाँ पे इतनी ज़बरदस्त एक्शन फाइट होती है। मतलब क्या गजब का फाइट करते हैं दोनों लोग, उड़ उड़ के मारते हैं एक दूसरे को। <laughs> अभी खुद देखो फिर पता चलेगा।
मज़ा आया ना? <laughs> क्या कुटाई हुई है दोनों की। अब इन दोनों में लड़ाई चल रहा होता है, तभी राजा के वहाँ सिपाही आ जाते हैं। राजा का जो युंज होता है वो इनसे लड़ाई का कारण पूछता है। दोनों लोग अपना अपना कारण बताते हैं। तो ली यूंग की कहते हैं मैं तो मिस जैन से प्रेम करने लगा हूँ, इसलिए मैं उनसे शादी करना चाहता था, तुम क्यों लड़ रहे हो, यहाँ पे तो और ज़्यादा मज़ा आता है। सवाल सुनकर सब लोग बहुत चक्का होते हैं कि आखिर ये क्या जवाब देंगे। तो अभी इससे पहले कि जैनर कुछ बोलता, वो उससे बोलने जाता है कि कुछ भी बोलता, उससे पहले मिस्टर निंग वहीं खड़े होते हैं। तो वो कहते हैं क्योंकि मिस जैन मेरी होने वाली पत्नी है, मतलब लड़ रहे हैं दो दो बिल्ली आपस में लड़ रही हैं और बंदर बाजी मार ले गया। वहाँ पे तो जैनर इस बात का कोई जवाब नहीं देता और सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। फिर आगे सीन में हम देखते हैं कि जैनर बहुत ज़्यादा शराब पी रहा होता है और वहीं पे बैंगटाओ और बड़े भाई भी होते हैं। सब लोग उसको मना कर रहे होते हैं पर वो दारू पीता है और खूब रोता है। कहता है मैं मिस जैन से क्या चाहता था, लेकिन उन्होंने मुझे क्या सिला दिया। वो बोलते हैं कि क्या तुम जैन जैन के बारे में बात कर रहे हो? कहता है नहीं, और खूब रो रहा होता है। अगली सीन में हम देखते हैं लिव या जैन जैन युगजी तीनों बैठ के आपस में बात कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पे मिस्टर निंग आते हैं उनसे मिलने और मिस जैन से कहते हैं कि मिस जैन, मैंने जल्दबाजी में जो कुछ भी कहा उसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा और मैं इस बारे में सबसे बात करूँगा, आप चिंता मत कीजिए। तो जन जन कहती है कोई बात नहीं, मैं समझ सकती हूँ। फिर आगे जन जन अपने रूम में सोने जाती है तो देखती हैं वहाँ पे जैन बहुत ज़्यादा दारू पिया होता है और नशे में होता है और उससे पूछता है तुम्हारे कितने पति हैं? तो जन जन कहती है कि मेरा एक ही पति है चंगविंग, वो उसे तो तुम जानते ही हो। तो जनर कहता है नहीं दूसरा भी है, उसका नाम है निंग उनजाओ। तो कहती है हाँ और तीसरे तुम हो। इस बात पे वो बहुत ज़्यादा भौचक्का रह जाता है। जनर नशे में बहुत सारे उटपटांग सवाल करता है और जैन जैन सबका जवाब देती है। दोनों बात करते करते और जैनर वहीं पे सो जाता है। बहुत सारे नखरे करने के बाद सोने के बाद दूसरे सुबह जब जैनर उठता है तो कहता है मैं यहीं सो गया। जैन जैन कहती है हाँ तुम यहीं सो गए। तो वो कहता है कि तुमने मुझे जगाया क्यों नहीं? तो कहते हैं क्योंकि तुम सोते हुए अच्छे लग रहे थे। फिर वो पूछता है कि मैंने कुछ किया तो नहीं? तो जैन जैन कहती है हाँ किया, तुमने बहुत सारे सवाल पूछे, तुम मुझसे पूछ रहे थे तुम्हारे कितने पति हैं, ये वो वगैरह वगैरह सारी बातें बताती है। फिर जाते जाते जैनर कहता है कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो तो तुम अपने दूसरे पति से कह देना, वो वो सही कर देगा। तो जन जन कहती है हाँ मैंने ऑलरेडी उससे कह दिया है। तो कहती कहता है अच्छा मतलब तुम कल उससे मिली थी? जन जन कहती है हाँ मैं मैं तो उससे हमेशा मिलती हूँ। इस बात पे भी जैनर को गुस्सा आता है और फिर वो वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में जैनर बैंगताओ और उसके बड़े भाई तीनों आपस में बात कर रहे होते हैं, जहाँ बैंगताओ जैनर को छेड़ा होता है कि तुम एक रात किसी लड़के के साथ बिता के आए हो, भरोसा नहीं हो रहा है। अगले सीन में मिस्टर निंग अपने नौकर से बात कर रहे होते हैं तो उनका नौकर समझाता है कि अगर वहाँ मैडम को पता चलेगा, मतलब आपकी माँ को अगर पता चलेगा कि मिस जैन और आपके बीच में ये सब क्या हो रहा है, तो आपकी माँ मिस जैन को ही गलत समझेंगी। वो कहेंगी कि ये सब मिस जैन ही करवा रही हैं, इसीलिए आप एक काम कीजिए, अपनी माँ को समझाइए और सास और बहू के बीच में सुलह करवाइए। इस पर मिस्टर निंग हंसने लगते हैं और कहते हैं ठीक है मैं कुछ करता हूँ।
फिर हम देखते हैं मिस्टर निंग के चाची उनके चाचा से बात कर रही होती हैं कि ये सब गलत है, आप उनकी माँ को बता दो कि ये सब क्या हो रहा है, मिस्टर निंग ये गलत कर रहा है। तो उनके चाचा खुद मिस्टर निंग की माँ को चिट्ठी लिख। फिर हम देखते हैं ये सारी बातें फैंग फैमिली तक पहुँच गई होती है, जहाँ मिस्टर फैंग फैंग फैमिली के बेटे चेंगमी कहते हैं कि माँ, दादी माँ, ये जन का ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया है, मैं वहाँ पे जाके लू मिस्टर ली योंग की पे केस कर दूँगा कि वो मेरी वाइफ को परेशान कर रहे हैं। तो दादी माँ कहती है नहीं, ये मिस्टर निंग ने जो कुछ भी किया है सही किया है, ये उन्हें ही करने दो, तुम इन सब में ना पड़ो। और उसकी माँ समझाती है कि अगर मदद करना है तो किसी और तरीके से करो, उसे अपनी बीवी बना कर नहीं। सब लोग आपस में बात करते हैं, फिर कहते हैं ठीक है मिस्टर निंग ही वो होंगे जो कि ली पे केस करेंगे। और बात यहीं ख़त्म होती है। चैंग और जिग्जू भी वहाँ से चले जाते हैं और हमारी कहानी का एपिसोड नंबर चौबीस यहीं ख़त्म हो जाता है। बने रहिए अगले एपिसोड के लिए। Thank you so much और देरी के लिए बहुत बहुत सॉरी।